Good morning students, welcome back to online classes. After June unit test, we will start our further syllabus and now we will start our Hindi reader syllabus. This is lesson number four named काश अगर मैं चिड़िया होती। स्टूडेंट्स, यह एक कविता है जो कि कल्पना शर्मा ने लिखी है। वो अपने बचपन में यह सोचा करती थी कि काश अगर वो चिड़िया होती, ठीक है। तो देखिए बच्चे, आप लोग भी कल्पना करते होंगे, आप लोग भी सोचते होंगे कि काश मैं वो होता, काश मैं ये होता। तो इसमें भी क्या है, बच्चों की कल्पना के बारे में बताया गया है कि किस प्रकार से बच्चों की कल्पना दूर दूर तक जाती है। और इस कविता में आपको एक ऐसी लड़की की बात बताई गई है जो कि चिड़िया बनकर सूरज, चाँद और नदी से अपने प्रश्न पूछना चाहती है। तो वो क्या कहती है, काश अगर मैं चिड़िया होती, डाली डाली उड़ती फिरती, मन में उमड़ रहे प्रश्नों के सच्चर सच्चे उत्तर सबसे सुनती। उमड़ना मतलब आने वाले, सच्चे उत्तर सही जवाब। तो यहाँ कवित्री क्या कहती है कि काश मैं भी चिड़िया होती तो मैं भी एक डाल से दूसरी डाली पर उड़ती फिरती रहती हूँ और मेरे मन में जो भी प्रश्न आते उन प्रश्नों के सही जवाब मैं सबसे सुनती। चंदा से मैं मिलने जाती, उसको दिल की बात बताती, दिन में हमको क्यों न दिखता, सारा सच है जान कर आती। अब कवित्री क्या कह रही है कि अगर मैं चिड़िया होती तो मैं चंदा से भी मिलने जाती और उसको भी अपने दिल की बात बताती कि तू हमें दिन में दिखाई क्यों नहीं देता है, मुझे पूरा सच बता कि तेरे इसके पीछे क्या कारण है। कभी पास पहुंच सूरज के कुछ प्रश्नों का जाल बिछाती, अंधकार से क्यों वह डरता, काश बात यह जान मैं पाती। तो अगर मैं चिड़िया होती तो कभी मैं सूरज के पास पहुंच जाती और फिर भी वहां जाकर भी मैं ढेरों प्रश्न पूछती कि तू दिन में क्यों नहीं आता, सॉरी तू रात में क्यों नहीं आता, तू अंधेरे से क्यों डरता है। कभी नदी संग हंसती गाती, उससे मैं यह पूछ कर आती, कल कल करता निर्मल जल भला कहाँ से वह भर कर लाती। अब कहती है कि मैं नदी के पास भी चली जाती और उसके पास भी हंसते गाते हुए उससे भी यह पूछ कर आती कि तेरा जो ये निर्मल जल है, स्वच्छ जल है, यह तू कहाँ से भर कर लाती है। हमारी ये कविता पूरी हो गई है, कंप्लीट हो चुकी है। इसके साथ ही मैं आपको इसके वर्ड मीनिंग और इसका बुक वर्क जो है सेंड करूँगी। Okay students, bye bye.